अस्सलामुअलैकुम friends, welcome to Deeba's kitchen. आज के इस वीडियो में मैं आपको बहुत ही क्रिस्पी और tasty bubble potato fries बनाना सिखाऊँगी। ये बहुत ही क्रिस्पी होता है और बिल्कुल मार्केट जैसा इसका टेस्ट आता है। आप इसे एक बार घर में बनाएँगे तो कोई बिलीव नहीं करेगा कि इसे आपने बनाया है। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ये Recipe हम सिर्फ तीन आलू से बनाएँगे। तो मैंने यहाँ पे तीन आलू को बॉयल कर लिया है। अब हम इसे मैश कर लेंगे। अब हम एक चलनी लेंगे, उसमें हम मैश आलू को डाल के चम्मच से इस तरह से प्रेस करते हुए इसे छान लेंगे। ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रोसेस है, तो इसे स्किप ना करें। इससे आपका जो आलू का रेशा रेशा है वो मिल जाएगा और हमारे पास जो नीचे मिक्सचर आएगा वो बिल्कुल लम्प फ्री रहेगा और बिल्कुल हल्का। अब इससे हम जो पोटैटो फ्राई बनाएंगे वो बिल्कुल हल्के हल्के और फूले फूले बनेंगे। तो ये इसकी बहुत ही इंपॉर्टेंट टेक्निक है। अब मैं इसमें कुछ इंग्रेडिएंट्स ऐड करूँगी। तो मैं यहाँ पे टू टेबल स्पून चावल का आटा ऐड कर रही हूँ और वन टेबल स्पून कॉर्नफ्लावर ऐड कर रही हूँ। साथ में मैं इसमें one four teaspoon baking powder add कर रही हूँ और नमक स्वाद अनुसार। इन सारे इंग्रेडिएंट्स को आप डाल के अच्छे से मिक्स कर लें। अगर आपको मिक्सचर थोड़ा सा गीला लगे तो आप इसमें एक से दो चम्मच चावल का आटा और ऐड कर लें और अगर आपका मिक्सचर थोड़ा ड्राई हो जाए तो आप इसमें थोड़ा सा ऑयल ऐड कर लें। ये देखिए सारे इंग्रेडिएंट्स कितने अच्छे से मिक्स हो गए हैं। अब हम थोड़ा सा इसमें से लेंगे मिक्सचर और इसको इस तरह से रोल कर लेंगे। फिर हम इसको छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लेंगे। मैं यहाँ पे एक इंचेस के पीसेस में इसे कट कर रही हूँ। अब मैं यहाँ पे एक फॉक लूँगी, उससे मैं इस पे प्रेस करके डिज़ाइन बना लूँगी। इसी तरह से आप सारे पोटैटोस Fries को बना के तैयार कर लें। इस तरह से आप इसको फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं एक वीक तक। तो मैं इसे कुछ देर के लिए फ्रिज में रखूँगी, उसके बाद इसे फ्राई करूँगी। एक कढ़ाई में आप ऑयल को गर्म कर लें। ऑयल को बहुत ज़्यादा आपको गर्म नहीं करना है, हल्का सा गर्म करें। फिर आप इसमें सारे पोटैटोज़ जो हमने बना के रखे थे उसे डाल के मीडियम फ्लेम पर इसे फ्राई करें। इसे बहुत ज़्यादा नहीं चलाएं। स्टार्टिंग में आप इसे छोड़ दें, ये अपने आप ही ऊपर आ जाता है। जब ये फूल के ऊपर आ जाए तब आप इसे हल्का हल्का चलाते हुए इसे दोनों साइड से अच्छी तरीके से गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लें। ये देखिए ये अच्छे से फ्राई हो चुका है। अब इसी तरह से हम बाकी के पोटैटोज़ भी फ्राई कर लेंगे। अब हम इसको और टेस्टी बनाने के लिए इस पर कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो वन टीस्पून चिली फ्लेक्स ले रही हूँ, उसमें मैं हाफ टी स्पून चाट मसाला ऐड कर रही हूँ और थोड़ा सा ऑरिगेनो वन टीस्पून। इन इंग्रेडिएंट्स को मिक्स करके आप पोटैटो Fries पे अच्छे से स्प्रिंकल कर दें। तो ये देखिए ये कितना क्रिस्पी बना है। अब हम इसके ऊपर मसाले ऐड कर देंगे जिससे कि इसका टेस्ट और अच्छा हो जाए और फिर आप इसे इस तरह से सर्व करें। अब आप देखिए ये कितना क्रिस्पी बना है।
देखिए, आपने आवाज़ सुना, ये कितना क्रिस्पी है, ये खाने में बहुत ही अच्छा लगता है, बच्चों को ये बहुत ज़्यादा पसंद आता है। तो आप इस होली रमज़ान इस Recipe को ज़रूर ट्राई करें। इंशाअल्लाह दोस्तों, जल्दी आपसे फिर मुलाकात होगी एक नई Recipe के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।